हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Jay Mehare. मैं एक सिविल इंजीनियर, एंटरप्रेन्योर तथा एक Motivational Speaker हूँ। मैं आज आपको एकाग्रता जीवन में क्यों जरूरी है इसका एक एग्जाम्पल बताऊंगा, प्रैक्टिकल वाला, और उसके ऊपर एक इंस्पिरेशनल स्टोरी बताऊंगा, और साथ ही साथ आप अपने जीवन में एकाग्रता कैसे बढ़ा सकते हैं इसके कुछ टिप्स बताऊंगा। दोस्तों, practical example के तौर पे एक सुई लेते हैं, ठीक है, और एक रीढ़ यानी धागा लेते हैं। जब हम इस सुई में धागा डालने जाते हैं तो अपना पूरा फोकस उस सुई के छेद पर होता है। अपने को जब हम डाल के देखा तो पूरी चीजें धुंधली दिखी, यानी अपना पूरा फोकस, एकाग्रता उस चीज पर होता है जो हम अचीव करना चाहते हैं। यदि आप जीवन के लक्ष्य की ओर इसी तरह एकाग्र होंगे, बाकी सब चीजें आपको धुंधली दिखेंगी, तो आपको आपकी मंजिल पाने से कोई नहीं रोक सकता। जीवन में एकाग्रता क्यों जरूरी है? जीवन में अपने लक्ष्य को पाने के लिए एकाग्रता सबसे जरूरी है। बिना एकाग्रता के जीवन एक उस ट्रेन की तरह है जिसका कोई ड्राइवर नहीं। वह ट्रेन चल तो रही है लेकिन अपने मंजिल तक पहुंचेगी या नहीं इसकी आप गारंटी नहीं ले सकते। एकाग्रता क्या है? अपने लक्ष्य से, अपने टारगेट से जीवन के अपना ध्यान भटकने ना देना मतलब एकाग्रता है। आप जितना ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड, जितना ज्यादा एकाग्र होंगे, जितना ज्यादा आपका concentration होगा, उतनी ही आपकी मंजिल आपके निकट आएगी, आपकी मंजिल आपके निकट होगी। स्वामी विवेकानंद जी ने concentration की डेफिनेशन कुछ इस तरह दी है: the power of the mind are the rays of the sun, when they are concentrated they are illumined. यानी मस्तिष्क की शक्तियां सूर्य की किरणों की तरह है, जब वह केंद्रित होती है तब वह चमक उठती है। Why the concentration is important in your life? आपके जीवन में एकाग्रता क्यों जरूरी है? दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो जीवन में असफल हो जाते हैं, जबकि वह अपना लक्ष्य तय करते हैं और अपने लक्ष्य की ओर कठिन परिश्रम भी करते हैं। आखिर क्यों वह लोग असफल होते हैं? किसी भी स्कूल में बहुत से स्टूडेंट पढ़ते हैं, सभी स्टूडेंट को एक ही टाइम पे एक जैसा ही पढ़ाया जाता है। आखिर क्यों कुछ लोग, कुछ स्टूडेंट्स पढ़ाई में अच्छे होते हैं, कुछ एवरेज होते हैं और कुछ वीक होते हैं? एक रनर अपने साथ के अन्य रनर्स को पीछे छोड़कर खुद आगे निकल जाता है और रेस जीत जाता है, जबकि सभी रनर्स दौड़ना अच्छे से जानते हैं। क्या कारण है कि एक क्रिकेटर मैच में सेंचुरी बनाता है जबकि दूसरा जल्दी आउट हो जाता है, जबकि दोनों ने मैच प्रैक्टिस एक साथ ही की होती है? क्या कारण है कि एक मनुष्य जिसके आसपास बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं फिर भी वह सफल होता है, और एक मनुष्य जिसके आसपास कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम नहीं होती फिर भी वह असफल होता है? ऐसे हजारों प्रश्न बन सकते हैं जिनमें बहुत से लोग एक जैसी पावर होती है, एक जैसी एबिलिटी होती है, एक जैसा तरीके से काम करते हैं, एक जैसे लक्ष्य तक पहुंचना चाहते हैं, फिर भी कुछ ही लोग क्यों सफल होते हैं? सभी प्रश्नों का और ऐसे हजारों प्रश्नों का एक ही उत्तर है, एकाग्रता का होना। दोस्तों, महाभारत की एक प्रसिद्ध कहानी है Arjun और चिड़िया की आंख। मैं आपको वह बताना चाहता हूं। एक बार की बात है, द्रोणाचार्य को कौरव में से दुर्योधन हमेशा Arjun का पक्ष लेने के लिए प्रश्न उठाता है। तब वे द्रोणाचार्य जी एक परीक्षा लेने की तय करते हैं जवाब देने के लिए। गुरु गुरु द्रोणाचार्य एकाग्रता की महत्ता समझाने के लिए सभी पांडवों की परीक्षा लेते हैं। गुरु द्रोणाचार्य एक लकड़ी की चिड़िया तैयार कर उसे पेड़ के बीच में लगा देते हैं और सभी लोगों को एक एक करके वह चिड़िया के आंख पर निशाना लगाने के लिए आगे आने को कहते हैं। सबसे पहले युधिष्ठिर आगे आता है और युधिष्ठिर से द्रोणाचार्य सवाल पूछते हैं, युधिष्ठिर तुम्हें पेड़ पर क्या दिखाई दे रहा है? युधिष्ठिर उत्तर देता है, गुरुजी हमें पेड़ की टहनियां, पत्ते, लकड़ी की चिड़िया और अन्य चिड़िया दिखाई दे रही है। यह उत्तर सुनकर गुरु द्रोणाचार्य युधिष्ठिर को निशाना लगाने से मना कर देते हैं। तभी गुरु द्रोणाचार्य सभी को एक एक कर निशाना लगाने के लिए ऐसा सवाल पूछते हैं। सभी इसी प्रकार उत्तर देते हैं, किसी को पेड़ दिखाई दे रहा है, किसी को टहनियां दिखाई दे रहे हैं, किसी को पत्ते दिखाई दे रहे हैं, किसी को फल दिखाई दे रहा है, किसी को लकड़ी की चिड़िया दिखाई दे रही है।
गुरु द्रोणाचार्य युधिष्ठिर को जिस प्रकार मना करते हैं उसी प्रकार सभी को निशाना लगाने के लिए मना कर देते हैं। यही प्रश्न गुरु द्रोणाचार्य Arjun को पूछते हैं, Arjun तुम्हें पेड़ पर क्या दिखाई दे रहा है? तभी Arjun उत्तर देता है, गुरुदेव मुझे सिर्फ और सिर्फ चिड़िया की आंख दिखाई दे रही है। गुरु द्रोणाचार्य खुश हुए। उन्होंने Arjun को तीर छोड़ने के लिए कहा। Arjun ने धनुष से निशाना साधा और तीर छोड़ दिया। तीर सीधी जाकर उस लकड़ी की चिड़िया के आंख में लग गई। इस प्रकार Arjun ने अपना निशाना साधा और द्रोणाचार्य ने इतर शिष्यों को concentration यानी एकाग्रता की महत्ता समझाई। जो व्यक्ति सबसे ज्यादा एकाग्र होता है वह अपने जैसे नॉलेज और एबिलिटी होने वाले लोगों के कई सामने निकल जाता है और अपनी मंजिल जल्दी पा लेता है और सफल हो जाता है। सफल वही होता है जो अपना ध्यान प्रॉब्लम्स से, समस्याओं से हटाकर, लोगों से हटाकर अपने टारगेट की ओर, अपने लक्ष्य की ओर फोकस करता है, कॉन्सेंट्रेटेड करता है, एकाग्र होता है। जब हम एकाग्र होते हैं तो हमारी पूरी एनर्जी, पूरा फोकस अपने लक्ष्य की ओर होता है और रिजल्ट यह आता है, हम जीत जाते हैं, विजेता कहलाते हैं और कुछ अच्छा कर जाते हैं। जबकि हमारी जैसी नॉलेज और एबिलिटी रखने वाले बहुत से लोग एकाग्रता की कमी की वजह से असफल हो जाते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको how to increase our concentration power, how to improve our concentration power, इस पर कुछ टिप्स बताना चाहता हूं। पहला तरीका है, आप योगा और मेडिटेशन कर सकते हैं, जिससे आपका concentration power बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। दूसरा और सबसे आसान तरीका, आप वर्तमान में रहना सीखें। कुछ ऐसे कार्य किए जा सकते हैं जो आपको वर्तमान में जीना सिखाए, जैसे कि आप अपने ब्रीथिंग्स को काउंट कर सकते हैं, इससे आप डायरेक्टली प्रेजेंट में आ जाएंगे, लिव इन द प्रेजेंट. तीसरा तरीका है, अपने कार्य में मन लगाइए, या तो वह कार्य कीजिए जिसमें आपका मन लगता हो। चौथा तरीका है, फालतू की बातों पर ध्यान मत दीजिए और काम की बातों को दिल में जगह दीजिए। पांचवा तरीका है, अपने कार्य पर ध्यान दीजिए, दूसरे क्या कर रहे हैं इस पे ध्यान मत दीजिए। जब कोई आप अच्छा काम कर रहे हो तो पीछे खींचने वाले बहुत लोग होते हैं, अपने कार्य पर ध्यान दीजिए। सफलता का मंत्र है एकाग्रता और आपका निश्चित लक्ष्य यानी सफलता। That means concentration plus target equal to success. दोस्तों, स्वामी विवेकानंद जी कहते हैं, take up one idea Make that one idea your life. Think of it, dream of it, and live on that idea. Let the brain, muscles and every part of your body be the full of that idea and leave every other idea alone. And this is the way to success. अर्थात अपने विचारों को हकीकत में पूरा करने के लिए संपूर्ण एकाग्र हो जाओ, सफलता मिलकर ही रहेगी। इन सभी बातों को आप ध्यान में रखकर अपनी एकाग्रता को अपने लक्ष्य से जोड़कर काम करोगे तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। खुद मोटिवेट रहे, औरों को मोटिवेट करे, आसपास साफ सफाई रखिए। धन्यवाद।